हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Priyanka learning Classes में। आज हम लोग देखेंगे CTET MATH PEDAGOGY का OBJECTIVE QUESTION। इससे हम लोग का रिवीजन हो जाएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं मैथ पेडागॉजी के क्वेश्चन। तो टॉपिक देखें, गणित की प्रकृति एवं शिक्षण विधियाँ। तो गणित की प्रकृति क्या है? तो गणित की प्रकृति सरल एवं अन्य विद्यालय पाठ्यक्रम की अपेक्षा अधिक सुदृढ़ होता है। गणित की प्रकृति यथार्थ, एग्जैक्ट, तार्किक यानी कि लॉजिक, क्रमबद्ध, सीक्वेंस एवं अधिक स्पष्ट होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, गणित एक यथार्थ विज्ञान है, अर्थात इसके नियम, सूत्र या सिद्धांत का परीक्षण कभी भी और किसी भी स्थिति में किया जा सकता है। अगला देखिए, गणित के ज्ञानार्जन से समस्त प्रकार के तार्किक शक्ति, चिंतन शक्ति, अन्वेषण शक्ति और विश्लेषण की शक्ति आदि का विकास होता है। अगला देखिए, गणित शिक्षण का मूल उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य हम लोग देखें, प्राथमिक स्तर पर प्राथमिक स्करनी प्राथमिक संकीर्ण स्तर पर गणित का शिक्षण का उद्देश्य गणितीय संक्रिया का विकास, माप तौल की इकाइयों को परिचित कराना, संख्या संबंधी कौशल का विकास, मूर्त से अमूर्त धारणा का विकास। उच्च स्तर पर देखिए गणित शिक्षण का उद्देश्य समस्या समाधान कौशल में दक्षता, विश्लेषणात्मक योग्यता को पोषित करना, अमूर्त से मूर्त धारणा का विकास, परिकलन संबंधी कौशल का विकास। अगला हम लोग देखिए गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य। एनसीएफ 2005 के अनुसार विद्यालय शिक्षा में गणित शिक्षा का मूल उद्देश्य छात्र एवं छात्राओं की सोच का गणितीयकरण करना है। अगला क्वेश्चन है, एनसीएफ 2005 के अनुसार विद्यालय पाठ्यक्रम में गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है। तो पहला हम लोग देखिए, संख्या संबंधी कौशल का विकास प्राथमिक संकीर्ण स्तर पर, विश्लेषणात्मक योग्यता को पोषित करना उच्च स्तर पर, सोच विचार को गणितीय रूप देना, चौथा गणितीय संक्रिया का विकास संकीर्ण स्तर पर। अब हम लोग इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखें, गणित क्या है, गणित की भाषा क्या है, गणित का प्राकृतिक क्या है, गणित में सोच के प्रकार क्या है, गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या महत्व है, गणित शिक्षण को प्रभावित करने वाले कारक क्या है, गणित कैसे पढ़ाया जाए, शिक्षण विधियाँ। तो पहला क्वेश्चन देखिए, गणित क्या है? तो गणित गणनाओं का विज्ञान है। गणित संख्या और स्थान का विज्ञान है। गणित संख्या और स्थान का विज्ञान है। गणित मापन और मात्रक और दिशा का विज्ञान है। गणित अज्ञानात्मक एवं प्रयोगात्मक विज्ञान है। गणित तार्किक विचारों का विज्ञान है। गणित विज्ञान का अमूर्त रूप है। लॉक के अनुसार गणित वह मार्ग है जिसके द्वारा हम बच्चों को मन या मस्तिष्क में तर्क करने का स्थापित करते हैं। अगला देखिए, गणित की भाषा क्या है? गणित स्वयं में एक भाषा है जो विभिन्न चिन्हों एवं नियमों से चलती है। गणित के ज्ञानार्जन के लिए हमें किसी अतिरिक्त भाषा को सीखने की आवश्यकता नहीं होती, अर्थात हम लोगों की सामान्य भाषा की गणित की भाषा है। अगला है, गणित के ज्ञानार्जन के लिए कोई जन्मजात या अनुवांशिक लक्षण नहीं पाए जाते, अर्थात गणित हर सामान्य बालक गणित पढ़ लिख सीख सकता है। अगला देखिए, गणित भाषा के प्रमुख अंग।
ये पद इसका टर्म, फिर प्रत्यय, कंसेप्ट, फिर सूत्र, फार्मूला, फिर सिद्धांत, क्या चिन्ह, सिंबल। अगला देखिए, गणित की प्रकृति क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा सरल एवं अन्य विषयों की अपेक्षा सुदृढ़ और तार्किक है। इसकी व्याख्या देखिए, गणित की प्रकृति सरल एवं अन्य विद्यालय पाठ्यक्रम की अपेक्षा अधिक सुदृढ़ होता है। गणित की प्रकृति यथार्थ, एग्जैक्ट, क्रमबद्ध, सीक्वेंस, तार्किक, लॉजिकल एवं अधिक स्पष्ट, ऑब्वियस होता है। गणित के ज्ञानार्जन से समस्त विकास होता है। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखिए, गणित के शिक्षण अधिगम पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव होने की संभावना न्यूनतम है? तो छात्रों को गलत उत्तरों उत्तरों को पूरे हल को देना। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, रोहित ने अनुभव किया कि वर्ग एक सम समचतुर्भुज और एक आयत दोनों है, वह ऐसे वेन हिल के मानस चिंतन में कौन से चरण पे है? तो स्तर दो संबंध। अगला है, किन्हीं दो पूर्ण संख्याओं का योग एक पूर्ण संख्या होता है, तो पूर्ण संख्याओं के इस गुण को इस प्रकार उल्लेखित किया जाता है, स्वर्णक गुण। अगला है, गणित के शिक्षण अधिगम विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसका आंसर होगा गणितीय ज्ञान के सर्जन में तर्क और सेकेंड तर्क और वार्ता की एक महत्वपूर्ण भूमिका है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्राथमिक स्तर पर संख्याओं को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा संख्याओं को अंतर्दर्शी समक्ष को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, संख्याओं को अनुक्रम और असंगति को प्रोत्साहित करना चाहिए। अगला है, प्राथमिक स्तर पर गणित पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पहलू अत्यंत महत्वपूर्ण है? तो गणित को बच्चों के जीवन में अनुभवों का भाग बनना। अगला है, गणित के प्रकृति के विषय में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो गणितीय की संरचना में तर्क कौशल महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित दिया निम्नलिखित क्रियाकलापों में से किसके विद्यार्थियों में त्रिविम विवेचन यानी दिक स्थान का सक्षम विकसित होने के सर्वाधिक संभावना है? तो इसका आंसर इसका आंसर हो जाएगा चौपर आकृतियों को पहचानना। अगला है, बच्चों को भिन्न की संकल्पना पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से क्या अत्यंत उपयुक्त है? तो किमजंग या छड़े। अगला है, निम्नलिखित कथनों में से किसमें संख्या है कि तीन का प्रयोग क्रम सूचक भाव में हुआ है? तो इस डिब्बे में तीन पेंसिलों की कई समूह हैं। अगला है, शुद्ध कथन को पहचानिए, किसी आकृति का आकार उसके परिमाप का निर्धारक करता है। अगला देखिए, गणितीय पाठ्यक्रम के संबंध में शुद्ध कथन को पहचानिए, समक्ष को बेहतर करने के लिए ऋणात्मक संख्याओं की संकल्पनाओं का परिचय प्राथमिक स्तर पर देना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, प्राथमिक स्तर पर स्तर पर त्रिभुजों की अवधारणा का परिचय देने के लिए संबंध में कुछ शुद्ध कथन को पहचानिए। तो बच्चों को समक्ष सभी प्रकार की त्रिभुज व अन्य आकृतियों को प्रस्तुत करानी चाहिए।
अगला है, गणित के शिक्षण अधिगम संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से प्रक्रिया वांछनीय है? तो संकल्पनाओं की अंतर्देशीय समक्ष को प्रोत्साहित करना चाहिए। अगला देखिए, गणित की कक्षा कक्ष में अध्यापक ने निम्नलिखित में से कुछ प्रश्न प्रस्तुत किए। उस आयत का क्या क्षेत्रफल है जिसकी एक भुजा पाँच सेंटीमीटर परिमाप तीस सेंटीमीटर है? उन संख्याओं का समुच्चय ज्ञात कीजिए जिसका माध्यक चार है। जीरो से आठ के बाद सभी अभाज्य संख्याओं की सूची बनाइए। डी ऑप्शन आयतों के बारे में जो भी कुछ गणितीय जानकारी है मुझे बताएं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए और सी बंद सिरे वाले प्रश्न है और बी और डी मुक्त सिरे वाले प्रश्न है। अगला क्वेश्चन देखिए, दिए गए शब्दों को अर्थपूर्ण अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। जंगल, लकड़ी, लुगदी, कागज, पुस्तक। अगला असंगत को ज्ञात कीजिए तो नवंबर। अगला क्वेश्चन देखिए, आप दक्षिण की ओर जाए, फिर दाएं मुड़े, फिर दोबारा दाएं से मुड़े और फिर बाईं ओर जाए, अब आप किस दिशा में हैं? तो पश्चिम दिशा। अगला क्वेश्चन है, मनीष रोहन विकास और नवीन के मध्य मनीष रोहन से बड़ा है और विकास नवीन और रोहन से छोटा है। मनीष नवीन के उम्र से बड़ा है तो इनमें से कौन सबसे छोटा है? तो विकास। अगला क्वेश्चन, एक पुरुष की ओर इंगित करते हुए एक महिला बोली, इसकी माता मेरी माता की एक मात्रा मातृपुत्री है। महिला उस पुरुष की किस प्रकार से संबंधित है? तो माता। अगला है, मनोहर ज्योति योजना का संबंध है तो जरूरतमंद घरों को एक लघु और ऊर्जा प्रणाली उपलब्ध कराए जाने से। अगला, हरियाणा के नवगठित छठे राज्य वित्त आयोग के सदस्य सचिव कौन है? तो विकास गुप्ता। अगला क्वेश्चन देखिए, द्रोणाचार्य पुरस्कार 2020 के लिए हरियाणा निम्नलिखित में से किस प्रशिक्षण को चुना गया है? तो कृष्ण कुमार हुड्डा को चुना गया। अगला क्वेश्चन देखिए, हरियाणा का निम्नलिखित में से कौन सा जिला अपनी सीमा किस अन्य राज्य के साथ साझा नहीं करती? तो इसका हो जाएगा चरखी दादरी। अगला है, स्वतंत्रता सेनानी नवाब अहमद अली खां हरियाणा के किस शहर से संबंधित थे? तो फर्रुख नगर। अगला है, वर्ष दो हज़ार उन्नीस में संपन्न हुए विधानसभा चुनाव में प्रत्याशी उम्मीदवार के लिए व्यय अधिकतम सीमा थी तो अट्ठाईस लाख। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सबसे छोटा वन अभ्यारण्य है? तो छिलकिला छिलछिला। अगला है, सुश्री सोनिया लोहार लावेर किस खेल से संबंधित है? तो मुक्केबाजी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही युग्म नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा सूरज कुंड झील कुरुक्षेत्र। अगला देखिए, किस वर्ष हरियाणा विधानसभा की अधिकतम कुल संख्या नब्बे की गई? तो वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर। अगला है, चित्र में दिए गए ठोस का नाम है तो त्रिभुजा चार्ज प्रिज्म, त्रिभुजाकार प्रिज्म। अगला है, बच्चों को मध्य गिनती के कौशल को विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन पूर्व संख्या अवधारणा के रूप में सीखने के लिए आवश्यक नहीं है? तो एक एक समानता। अगला है, प्राथमिक कक्षाओं में बच्चे गणित में क्या सीखते हैं? इसके आकलन का ध्यान किस पर नहीं होना चाहिए? तर्क कौशल का विकास।
अगला क्वेश्चन है, ज्यामितीय निरूपण जो पूरे और उसके अंश के बीच संबंध दिखाता है कहलाता है पाई चार्ट। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी गणितीय प्रक्रिया नहीं है? तो मानस दर्शन। अगला क्वेश्चन है, गणित में नैदानिक परीक्षण का उद्देश्य है बच्चों के समक्ष अंतर जानना। अगला है, निम्नलिखित में से क्या प्रारंभिक संख्या संकल्पना संबंधित नहीं है? तो संरक्षण। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित समुच्चयों में से कौन सा गणित में प्रश्न हल करने का कौशल है? प्रयत्न त्रुटि विधि, चित्रांकन करना और कंठस्थ करना। अगला है, एक त्रिभुज के एक ही क्रम में के लिए किए गए सभी बहिष्करण बहिष्कोणों का योग कितना है? तो 360 डिग्री है। अगला क्वेश्चन है, किसी माह में तीन रविवारों की दिनांक सम संख्या है, तब उस माह की पंद्रह तारीख को क्या दिन होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा शनिवार। अगला क्वेश्चन है, यदि ए और बी दो अलग संख्या है तो इसमें से कौन सा कथन सत्य है? Root under A plus B greater than root under A plus root under B. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कोई तीन मापों को लेकर कुल कितने त्रिभुज बनाए जा सकते हैं? भुजा की माप एक दशमलव दो सेंटीमीटर, चार दशमलव दो सेंटीमीटर, पाँच दशमलव नौ सेंटीमीटर, आठ दशमलव एक सेंटीमीटर है। इसका आंसर पंद्रह होगा। अगला देखिए, टू पर पावर माइनस वन है, फिर बड़ी ब्रैकेट में माइनस वन के सरलीकरण को प्राप्त करने की संख्या कितनी होगी? तो इसका आंसर हम लोग देख सकते हैं, अभाज्य संख्या सम संख्या दो का गुणक। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एक अभाज्य संख्या विषम हो सकती है। अगला अगला क्वेश्चन देखिए, एक बहुभुज के अंत और बाह्य कोणों का अंतर सिक्सटी डिग्री है तो बहुभुज की भुजाओं की संख्या है तो छः। अगला, एक सरल रेखा पर स्थित बिंदुओं की संख्या होती है तो असंख्य होती है। एक त्रिभुजाकार प्रिज्म में कितने शीर्ष होते हैं? तो छः होते हैं। अगला है, किसी बंटन का बहुलक ज्ञात किया जा सकता है तो आयत चित्र चित्र द्वारा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो सभी अभाज्य संख्या विषम संख्या होती हैं। अगला क्वेश्चन है, कक्षा ग्यारह के छात्रों को चौवालीस लिखने के लिए कहा गया तो कुछ ने चार सौ चार लिखा। अध्यापक के रूप में आप इसको कैसे संबोधित करेंगे? उनको मूर्त पदार्थ से विनिमय नियम समझाएंगे। अगला है, गणित के प्राथमिक पाठ्यक्रम में प्रतिचित्रण का परिचय देने का मुख्य प्रयोजन है तो इसका आंसर होगा तीव्र विचार क्षमता को प्रोत्साहित देना, विषय को सरल और रुचकर बनाना। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.